साथियों, एक बार पुनः स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NCERT सॉल्यूशन कक्षा 6 विषय साइंस विज्ञान, जिसके चैप्टर संख्या 1 भोजन यह कहां से आता है। चैप्टर के अंदर जो अभ्यास प्रश्न पूछे गए हैं उनका आज के इस वीडियो में हम सॉल्यूशन करने वाले हैं। तो साथियों, ज़्यादा समय को वेस्ट न करते हुए चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, क्या आप पाते हैं कि सभी जीवित प्राणियों से एक ही प्रकार के भोजन की आवश्यकता होती है? तो आंसर आएगा नहीं, सभी प्राणियों को एक ही प्रकार के भोजन की आवश्यकता नहीं होती है। अगला प्रश्न है, 5 पौधों और उनके भागों के नाम बताइए जिन्हें हम खाते हैं। तो उनके नाम, खाने वाले पौधों के नाम है जैसे बैंगन जिसका फल है, मूंगफली इसके बीज हम खाते हैं, आलू का हम तना खाते हैं और चुकंदर की जड़ें हम खाते हैं। अगला प्रश्न है, कॉलम ए में दी गई वस्तुओं को कॉलम बी में दी गई वस्तुओं से मिलान कीजिए। तो हमने मिलान करके जो आंसर तैयार किया है वो ये है साथियों, कॉलम ए और कॉलम बी, दूध, दही, पनीर और घी सभी पशु उत्पाद हैं। पालक, फूलगोभी और गाजर ये सब्जियां हैं। शेर और बाघ अन्य जानवरों को खाते हैं और शाकाहारी पौधे और पौधों से प्राप्त उत्पाद खाएं। अगला है प्रश्न, दिए गए शब्दों से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पर जो शब्द दिए गए हैं वो है शाकाहारी, पौधा, दूध, गन्ना और मांसाहारी। इनका हमें रिक्त स्थानों में पूर्ति करनी है। तो इस प्रकार हमने पूर्ति की है। पहला आंसर होगा बाघ मांसाहारी है क्योंकि वह केवल मांस खाता है, रिक्त स्थान में मांसाहारी आएगा। अगला है केवल हिरण केवल पौधों के उत्पाद खाता है इसलिए उसे शाकाहारी कहा जाता है। तोता केवल पौधों के उत्पाद खाता है। जो दूध हम पीते हैं जो गाय, भैंस और बकरियों से आता है वह एक पशु उत्पाद है। हमें चीनी गन्ने से प्राप्त होती है। तो इस प्रकार हमने जो रेड मार्क किया है वो हमने रिक्त स्थानों में भरा है। तो साथियों, इस प्रकार ये चैप्टर यहीं पर समाप्त होता है। साथियों, चैप्टर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो साथियों, यदि आपको इसका pdf download करता है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में website exam model paper dot in का लिंक दिया गया है, आप वहां पर जाकर के pdf को इजीली download कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अन्य वीडियो में अन्य चैप्टर के सॉल्यूशन के साथ।